So hello and welcome back to Educational Hix. आज के इस वीडियो में हम अपने ऑफलाइन बच्चों के साथ आपके साथ verbs पढ़ेंगे। वर्ब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और किसका हिस्सा है? ये पार्ट्स ऑफ स्पीच का हिस्सा है। पार्ट्स ऑफ स्पीच में there are eight different parts of speech, पता है ना सबको? पता है ना, आठ डिफरेंट टाइप के पार्ट्स ऑफ स्पीच होते हैं, जिनमें से एक हमारा वर्ब भी है, है ना। हिंदी में इस वर्ब को हम क्रिया भी कहते हैं। क्या कह सकते हैं? क्रिया। अगर देखा जाए तो क्या वर्ब सिर्फ इतना है कि किसी चीज से अगर हमें पता चले कि काम हो रहा है उसको हम कह दे वर्ब है, सिर्फ उतना ही वर्ब होता है क्या? नहीं। कभी-कभी हमें पता नहीं चलता है कि भाई जो दिया गया वर्ड है इसमें कुछ काम हो रहा है या नहीं हो रहा है, लेकिन वो भी वर्ब होता है। तो आज के इस चैप्टर में वैसे तो बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के verbs हैं हमारी इंग्लिश में, हम आज सिर्फ दो तरीके के verbs पढ़ेंगे जो कि बहुत ही ज्यादा मेन है, जिसमें से पहला है हमारा auxiliary verb, auxiliary verb and the second one is main verb, main verb. आप क्या पहचान लोगे वर्ब कैसा दिखता है? अगर मैं यहां पे लिखूं पहचान लोगे कैसा दिखता है वर्ब? चलो लेट्स ट्राई। एक सेंटेंस लिखता हूं मैं। What's your name? Hetal. Okay, Hetal, Hetal was jumping along the stairs, along the stairs. यानी Hetal was jumping along the stairs, सीढ़ियों के आसपास कूद रही थी तुम, है ना। हमने सेंटेंस लिखा है, ध्यान से देखो वर्ब कौन सा है बताओ। चलो ढूंढो ढूंढो क्या हो सकता है इसमें, वर्ब कौन कौन सा है। अगर किसी को समझ में आया तो हाथ उठा लो। क्या? जंपिंग। चलो मतलब ये पहली नजर में तो हमें यही लगेगा ना कि चलो हमारा जंपिंग है, जंपिंग मतलब होता है कूदना, जिसका मतलब है काम करना, तो वर्ब तो यही होना चाहिए। कोई और वर्ब है इसमें? वाज भी है हेल्पिंग वर्ब, करेक्ट। ये आप देख रहे हो, this is called helping verb. इसका हमने पर्टिकुलर नाम दिया हेल्पिंग वर्ब। अब ये हेल्पिंग वर्ब क्या होता है ये भी हम सीखेंगे। तो किसी भी सेंटेंस में मेन चीज ये है, किसी भी सेंटेंस में दो वर्ब होते हैं, एक Main Verb, दूसरा हेल्पिंग वर्ब, है ना। हेल्पिंग वर्ब और ऑक्सिलरी में क्या फर्क है उसके लिए आपको ये देखना पड़ेगा और ये चैप्टर पढ़ना पड़ेगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं two different types of verb, जिनको बड़े प्यार से तुम लोग ऑक्सिलरीज एंड Main Verb कहते हो, ठीक है। तो सबसे पहले Main Verb की ही बात कर लेते हैं क्योंकि मेन है ये, नाम से भी मेन है और सेंटेंस में भी ये मेन काम करता है, इसलिए हम इसको क्या कहते हैं? Main Verb कहते हैं। ठीक है, Main Verb में बहुत सारी चीजें आ गई। अब तुम्हें कहा जाए कि, अ, प्लीज ओपन द डोर, इसमें Main Verb क्या है? Open the door. Open, open करना हमारा Main Verb है इसमें। और अगर मैंने कहा कि shut that laptop, main verb क्या है? शट। शट मतलब बंद करना। ठीक है, I am teaching English, I am teaching English, main verb क्या है इसमें? टीचिंग। तो Main Verb मतलब जो सेंटेंस का मुख्य काम करे वो क्या होता है? Main Verb होता है। अब एक्चुअली Main Verb की डेफिनेशन यहां से निकल कर आती है, what actually is main verb? Doing words, doing words are main verbs. Main verbs यानी ऐसे verbs जिनसे पता चले कुछ काम हो रहा है। अब काम भी दो तरीके के होते हैं, ऐसा नहीं है कि हमेशा हाथ पैर चलाकर ही तुम कोई काम कर सकते हो, कभी-कभी तुम दिमाग का भी इस्तेमाल करते हो ना थिंक करने के लिए, तो वो भी एक तरीके का वर्ब है। तो मैं यहां पर बात कर रहा हूं हर तरीके के डूइंग वर्ड्स को हम Main Verb कहते हैं, है ना। और मेन verbs को कितने कैटेगरीज में डिवाइड, कितने फॉर्म्स हैं, कल बताया था मैंने आपको कि Main Verb के इतने डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स होते हैं और ये सब आपको पता है। जैसे इसमें से सबसे पहला है हमारा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, इसको हम present form of the verb भी कहते हैं। क्या कहते हैं? Present form of verb. दूसरा आता है इसका वर्ब का सेकेंड फॉर्म, इसको हम क्या कहते हैं? Past form of verb. Present form of verb, past form of verb. तीसरा है वर्ब की थर्ड फॉर्म, इसको हम पास्ट पार्टिसिपल कहते हैं। क्या कहते हैं? Past participle. फिर से अगर इनका नामांकन किया जाए तो हम इनको क्या क्या कह सकते हैं? हम इनको कहते हैं प्रेजेंट फॉर्म, प्रेजेंट फॉर्म, दूसरा पास्ट फॉर्म, तीसरा पास्ट पार्टिसिपल, पास्ट पार्टिसिपल। ठीक है, तो ये तीन मेन फॉर्म्स ऑफ वर्ब है जो आपको हर किताबों में मिल जाएगी। आपके पास कोई भी ग्रामर की बुक हो, आप देखोगे जहां पर फॉर्म्स ऑफ वर्ब दिया है वहां पर ये तीनों फॉर्म्स आपको दिख जाएंगे। क्या इनके अलावा भी कोई फॉर्म्स होते हैं वर्ब के? Fourth form and fifth form. हम इनको कॉमनली कह देते हैं कि वर्ब की फोर्थ फॉर्म और वर्ब की फिफ्थ फॉर्म। पहले तो यही देख लो कि वर्ब की फोर्थ फॉर्म किसको कहते हैं और फिफ्थ फॉर्म किसको कहते हैं। भाई फोर्थ मतलब जिसमें क्या लग जाए? आईएनजी लग जाए। किसमें आईएनजी लग जाए? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में। एकदम वर्ब की फोर्थ फॉर्म तब बनती है जब फर्स्ट फॉर्म में हम लगा देते हैं I N G, looking. Why are you looking at me? क्यों देख रही हो? Why are you looking at me? Look में हमने लगाया I N G, ये बन गया हमारा fourth form of the verb. Watching, watch में हमने लगाया I N G, ये बन गया फोर्थ फॉर्म ऑफ वर्ब। हमने तुम टीच में लगा दिया I N G, teaching हो गया ये। तुम लोग स्टडी में लगा दो I N G, studying हो गया ये। तो ये हो गया हमारा वर्ब का फोर्थ फॉर्म। वर्ब के फिफ्थ फॉर्म की बात करें तो ये कैसे बनता है? ये बनता है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में या तो एस ऐड कर दो या तो ई एस ऐड कर दो। वेरी गुड। अच्छा, क्यों लगाना जरूरी है क्या वर्ब की फिफ्थ फॉर्म? हम बिना एस और ई एस के verbs नहीं लिख सकते क्या? लिख सकते हैं। हम बिना वर्ब और बिना एस और ई एस के वर्ब लिखते हैं तो वो बिल्कुल फर्स्ट फॉर्म जैसी दिखती है, है ना? फर्क क्या है, क्यों हमें फिफ्थ फॉर्म की जरूरत पड़ी? इसलिए पड़ी, कभी हमें अगर सिंगुलर सब्जेक्ट्स लिखना हुआ, क्या लिखना हुआ? सिंगुलर, सिंगुलर सब्जेक्ट्स। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने नाम लिया इस बार, चलो मैं नाम ले लेता हूं शिवम का। क्या मैंने कहा? शिवम, ठीक है। और शिवम के साथ मैंने लगाया प्ले, शिवम प्ले, शिवम खेलता है। एक बार में लगेगा तुमको सही है, शिवम प्ले मतलब शिवम खेलता है, बट शिवम तो सिंगुलर है, एक ही है। अगर एक है तो इसमें हम क्या लगाएंगे? इसमें हम ये नहीं लगाएंगे भाई, इसमें एस और ई एस लगाना पड़ेगा हमें, ठीक है। क्या लगाना पड़ेगा? एस एंड ई एस। तो अब ये हो जाता है एस, तो शिवम प्लेज, ये करेक्ट ग्रामेटिकल इंग्लिश है कि सिंगुलर के साथ सिंगुलर वर्ब, प्लूरल के साथ प्लूरल वर्ब। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हमेशा प्लूरल फॉर्म में होती है। किस फॉर्म में होती है? प्लूरल फॉर्म में, जो कि केवल प्लूरल सब्जेक्ट्स के साथ ही इस्तेमाल होती है। जैसे यहां पे शिवम एंड किरण दो होता, शिवम एंड किरण, तो हम एस हटा देते, हम केवल क्या लिखते? प्लेस लिखते, एस एस को हटा देते हम, ठीक है। तो शिवम एंड किरण दो हो गए, प्लूरल हो जाता। जब प्लूरल हो जाता तो हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का इस्तेमाल करते, क्योंकि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म क्या होती है? प्लूरल होती है। समझ में आया ये कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हमेशा क्या होती है? प्लूरल होती है। तो अब जितने भी verbs, watch, play, jump, go, come, ठीक है, ये सभी क्या है? ये सभी प्लूरल माने जाते हैं। अगर इनको सिंगुलर बनाना है तो तुम्हें एस और ई एस लगाना पड़ेगा, गो को गोस करना पड़ेगा, तब वो सिंगुलर होएगा।
कम को कम्स करना पड़ेगा तब वो सिंगुलर होएगा, ठीक है। इतना समझ में आया Main Verb, उसके कितने फॉर्म्स होते हैं, इनके क्या-क्या नाम है, present form, past form, third form को कहते हैं पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म, और फोर्थ फॉर्म, फिफ्थ फॉर्म ये मैंने समझाया है। फोर्थ फॉर्म जो आईएनजी लग जाए that is the fifth form of the verb, और अगर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस एंड ईएस ऐड हो जाए दैट इज सिंगुलर सब्जेक्ट। ये सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ ही इस्तेमाल होता है, इसकी कंडीशन है कि ये हमेशा सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ इस्तेमाल होगा, ठीक है। अगर Auxiliary Verbs को देखा जाए तो ये भी दो तरीके के हैं। एक तो आप सबसे पहले इसको हेल्पिंग वर्ब कहते हो, कभी-कभी लोगों को लगता है हेल्पिंग वर्ब और Auxiliary Verb दोनों सेम है, बट सेम नहीं है। अब देखो हेल्पिंग वर्ब की खासियत है, और दूसरा क्या है, दूसरा है हमारा मॉडल ऑक्सिलरीज। मॉडल ऑक्सिलरीज, अगर ऑक्सिलरीज नहीं लिखना तो आप verbs भी लिख सकते हो, मॉडल verbs, ठीक है, बट ऑक्सिलरी लिखोगे तो आपको क्लियर कट पता चलेगा कि ऑक्सिलरी मतलब क्या होता है। ये एकदम छोटा सा टॉपिक है, इसको हम समझेंगे कि Auxiliary Verb में केवल दो ही Auxiliary Verbs हैं हमारे पास, helping verb, modal auxiliary. Helping verb की एक खासियत है, क्या खासियत है, मैं यहां पे ब्रैकेट में लिख रहा हूं हेल्पिंग वर्ब के बारे में। It can be used as main verb also, main verb also. ये ना Main Verb के तरीके से भी यूज हो सकते हैं, ये हमेशा हेल्पिंग का काम नहीं करते हैं, ये कभी-कभी मेन भी बन जाते हैं। मैं पूरा एग्जाम्पल लेके पढ़ाऊंगा। अच्छा, अभी मॉडल ऑक्सिलरीज की बात करें तो इनकी खासियत ये है कि it can not be used as main verb, ये कभी भी Main Verb नहीं बन सकते। It can not, can not be used as main verb. ये सबसे बड़ा डिफरेंस है मॉडल ऑक्सिलरी और हेल्पिंग वर्ब में, यही सबसे मेन डिफरेंस है। इसको हम सीखेंगे। सबसे पहले ना हम इसका एग्जाम्पल लेते हैं। अब अगर देखा जाए तो एक चीज लेके देखते हैं। मैंने कहा था कि I am writing, I am writing an essay, यही बोला था मैंने अभी, I am writing an essay, यानी मैं एक निबंध लिख रहा हूं, है ना। इसमें हमें क्लियरली पता है कि राइटिंग हमारा क्या है, ये है Main Verb, है ना, और यहां पर एम जो है हमारा ये काम कर रही है हेल्पिंग वर्ब की। इतना क्लियर है, इतना क्लियर है। इस एग्जाम्पल में एम हेल्पिंग वर्ब है और राइटिंग हमारा Main Verb है। लेकिन एक और एग्जाम्पल लेके दिखाता हूं। मैंने कहा I am a boy, I am a boy. इसमें बताओ, इसमें कितने verbs दिख रहे हैं तुमको आई एम अ बॉय में? देखा जाए तो सिर्फ एक ही वर्ब है, एम।
तुम्हारे नजर में ये हेल्पिंग वर्ब है, ये क्या है तुम्हारी नजर में? हेल्पिंग वर्ब, लेकिन ये Main Verb के तरीके से भी काम कर सकता है। यही मैंने लिखा है ना, it can be used as main verb also. जब सेंटेंस में मेन हीरो नहीं है तो यही हीरो का काम करने लगता है, है ना। किसी पिक्चर में मान लो मेन हीरो मर जाए, उसका बाप या भाई बदला ले ले, तो बिल्कुल ऐसा ही है। इसमें अगर Main Verb चला भी जाएगा ना तो हेल्पिंग वर्ब कहेगा मैं जिंदा हूं ना, मैं पूरे सेंटेंस को बना लूंगा। लेकिन मॉडल्स के साथ ऐसा नहीं है, इनका Main Verb अगर चला जाए तो ये कहते हैं हमसे नहीं हो पाएगा, हम कोई सेंटेंस नहीं बना पाएंगे, है ना। तो ये there is a accurate difference between helping verb and main verb. इतना देख लिया कि हेल्पिंग वर्ब किसे कहते हैं, it can be used as, अब वो जो Main Verb लिखा है ना इसको कंफ्यूजन ही होगा तो इसको मिटा देते हैं क्योंकि हमने Main Verb पढ़ लिया है, है ना, हमने Main Verb पढ़ लिया है तो ये कंफ्यूजन होगा, इसलिए इसको हटा देते हैं और यहां से ऑक्सिलरी भी हटा देते हैं, ऑक्सिलरी लिख देते हैं ऊपर, Auxiliary verbs. अब तुम्हें क्लियर रहेगा कि हम किसके बारे में पढ़ रहे हैं, Auxiliary verbs के बारे में, जिसमें से पहला Auxiliary verb था हेल्पिंग वर्ब, ये Main Verb के तरीके से भी इस्तेमाल हो सकता है। हमने दोनों एग्जाम्पल दे दिए, यहां पे हेल्पिंग वर्ब का काम कर रहा है ये, यहां पर Main Verb का काम कर रहा है ये, समझ गए। तो ये तो था हमारा Auxiliary verb का पहला टाइप हेल्पिंग वर्ब। अब हम चलेंगे आखिरी यानी मॉडल ऑक्सिलरीज क्या है। मैंने बताया एक चीज मैंने इनके बारे में बता दी है कि it can not be used as main verb, ये कभी भी Main Verb का काम नहीं कर सकते हैं। इनका एग्जाम्पल हम ऊपर लेंगे, हम मॉडल ऑक्सिलरीज का एग्जाम्पल बताओ कहां कहां से लेके आना पड़ता है। <laughs> अच्छा एक एग्जाम्पल लेते हैं। मैंने कहा, मैंने कहा कि I can dance, dance कर सकता हूं मैं, हालांकि कर नहीं सकता, कह दिया बस I can dance, I can dance. Main verb क्या है, कौन बताएगा इसमें? इसमें Main Verb क्या है, कौन सा वर्ब? Main Verb ढूंढो। इतना सिंपल तीन अक्षर का वर्ड तुम बताओ स्वयं, स्वयं ना, तो तुम्हारा नाम भी तो सूर्यवंशी का अक्षय कुमार हो गया हूं।
स्वयं नहीं अर्नब अर्नब
<laughs> सूर्यवंशी देखिए उसमें नाम भूल जाता है वो हमेशा।
अर्नब।
हाँ बताओ, कैन किस हिसाब से तुमको कैन Main Verb लग रहा है? Main Verb के लिए मैंने नीचे लिखवाया था ना, डूइंग वर्ड्स होते हैं ये, पर इनको देख के पता चलता है कुछ तो काम हो रहा है। डांस काम नहीं हो रहा ये, डांस करना काम ही तो है ना भाई, तो यही तो है Main Verb, और क्या है, डांस ही हमारा Main Verb है। Main Verb अगर पूछा जाए तो एक चीज याद रखना, Main Verb हमेशा कोई ना कोई काम दिखाएगा। जंप हो रहा है, कैरी हो रहा है, रन हो रहा है, शट हो रहा है, ओपन हो रहा है, कोई ना कोई काम दिखाएगा। ये है हमारा Main Verb.
है ना। अब यहां पर ये कैन जो है ये मॉडल ऑक्सिलरी है। क्या है? मॉडल ऑक्सिलरी। मॉडल ऑक्सिलरी मतलब ये as a auxiliary, as a extra verb use हुए हैं डांस के लिए। अब कभी-कभी ना हम कैन को हटा देते हैं, सॉरी डांस को हटा देते हैं। I can, मैं कर सकता हूं, ये भी सेंटेंस गलत नहीं है लेकिन अधूरा है। I can, मैं कर सकता हूं। अगर मैंने बोला मैं कर सकता हूं, तुम लोग पूछोगे ना क्या कर सकते हैं सर, क्या कर सकते हैं, तो ये इनकम्प्लीट है। और अगर I can dance हो जाए तो ये पूरा है। तो जो मॉडल ऑक्सिलरीज होते हैं वो इंडिपेंडेंटली यानी अकेले सेंटेंसेस नहीं बना सकते हैं। एक और एग्जांपल लेते हैं, चलो मैंने यहाँ पे डांस लिखा था ना, डांस को वापस ला देते हैं। एक और एग्जांपल लिखते हैं, बहुत सिंपल सा एग्जांपल है। मैंने कहा कि I would, I would like to have, to have biscuits, मैं बिस्किट लेना पसंद करूंगा। ठीक है, इसमें मॉडल ऑक्सिलरीज है हमारा वुड, क्या है? वुड, है ना। देखा जाए तो इस मॉडल ऑक्सिलरी के लिए एक Main Verb है, वो है लाइक, पसंद करना, है ना। अगर, अगर, अगर मान लो हम इस Main Verb को इरेज कर दें, क्या कर दें, सेंटेंस से हटा दें, Main Verb को सेंटेंस से हटा दें। अब पढ़ो, देखो कोई मतलब निकल रहा है क्या इसका? I would to have biscuits, कोई मतलब नहीं है। तो एक चीज प्रूफ हो गई, मॉडल ऑक्सिलरीज बिना Main Verb के इस्तेमाल नहीं किए जाते, इनकी, इनको Main Verb की जरूरत पड़ती है, लेकिन हेल्पिंग वर्ब को Main Verb की जरूरत नहीं पड़ती। ये आपने अभी तक डिफरेंस देखा। अब हम देखेंगे हमारे पास कितने हेल्पिंग वर्ब है, कितने Main Verb है। Now moving to the last topic of the chapter, that is modal auxiliaries. और हमें इतना पता है कि मॉडल ऑक्सिलरीज होते क्या हैं। हमारे पास हेल्पिंग वर्ब था तो इनको लाने की क्या जरूरत थी अलग से, ठीक है। हम ये भी जानेंगे कि कितने मॉडल ऑक्सिलरीज हैं, किन किन प्लेसेस पे वो यूज करते हैं। ये एक तो अलग ही चैप्टर है, लेकिन यहाँ पे इंट्रोडक्शन है मॉडल ऑक्सिलरीज का। सबसे पहले तो ये describes the mood of the speaker, describe, describes the mood of the speaker. ये बोलने वाले के मूड को बताता है कि बोलने वाला किस मूड में है। जैसे मैंने कहा, अ, तुमने हमसे पूछा सर कल आएंगे, तो मैं बोलूंगा आई मे कम, हो सकता है चला आऊं। और अगर मैं बोलूं I must come, मुझे आना ही है, मूड में फर्क है ना इसमें।
है ना। तो मॉडल ऑक्सिलरीज मूड को डिस्क्राइब करते हैं। अगर तुमने हमसे पूछा कि क्या आप इंग्लिश बोल सकते हैं, और अगर मैंने कहा आई मे स्पीक इंग्लिश, मतलब मुझे कंफ्यूजन है, मेरा मूड में ये है कि मुझे हो सकता है मैं बोल पाऊं, हो सकता है मैं ना बोल पाऊं। अच्छा, अगर मैंने यही कह दिया आई कैन स्पीक इंग्लिश, मतलब मुझे अपने आप पे भरोसा है, मैं बोल सकता हूं। और अगर मैंने कहा आई मस्ट स्पीक इंग्लिश, तो मुझे बोलना ही चाहिए किसी भी हालत में, चांस ही नहीं है कि मैं हिंदी में बात कर लूं। तो मॉडल ऑक्सिलरीज मूड को डिस्क्राइब करते हैं। कितने मॉडल ऑक्सिलरीज हैं जो कितने मूड्स को डिस्क्राइब करते हैं, वो एक संक्षिप्त में यहां पर आप जान लो। आ, हमारे पास सबसे पहला मॉडल ऑक्सिलरी और बहुत ही प्यारा छोटा सा कैन है, ठीक है। दूसरा इसी का जुड़वा भाई मे, और क्या हंसने की क्या बात है इसमें। तीसरा मे के बाद अपन पढ़ेंगे मे का ओल्ड वर्जन माइट। जब इंसान बुढ़ा हो जाता है थोड़ा फैल जाता है ना, अभी हम इतने पतले हैं, जैसे जैसे हमारी उम्र होगी है ना, मैं याददाश्त भूलूंगा, मैं और बुढ़ा होऊंगा और चौड़ा होऊंगा। तो मे का बड़ा भाई है माइट और कैन का बड़ा भाई है कुड. कौन है? कुड, ठीक है। ये समझो ये बच्चे हैं और ये बड़े हो गए तो कुड बन गए। मे बच्चे हैं और बड़े हो गए तो क्या बन गए? माइट। इसके पीछे एक लॉजिक है, प्रेजेंट फॉर्म में मे है, पास्ट फॉर्म में माइट है, प्रेजेंट फॉर्म में कैन है, पास्ट फॉर्म में कुड है। अच्छा, एक और है जिसको मस्ट कहते हैं, मस्ट हो गया। मस्ट के अलावा सिक्स्थ शुड. ज्ञान देने के लिए हमेशा इसी मॉडल ऑक्सिलरी का इस्तेमाल करते हो हमेशा, हाँ, ज्ञान देते हो ना अपने दोस्तों को कि तुझे झूठ नहीं बोलना चाहिए, तू बार बार झूठ बोलता है, तो you should not speak lie, ठीक है, you should not speak false statements, आप ऐसे बोल सकते हो। अच्छा, छह यहां पे हो गए, सातवां हमारा वुड। वुड लिखवा है? नहीं लिखवा है ना, वुड। अच्छा, वुड किसका बड़ा भाई है? वो है विल का। किसका? विल का। और शुड किसका बड़ा भाई है? वो है शैल का, शैल, ठीक है। अपने पास यहां पे दिख रहे हैं कितने? नौ। और कौन से हैं? आइए दसवां देखते हैं, नीड, नीड टू, और भी है इलेवेंथ ऑट टू, रुको तो, ought to, twelfth dare not, dare to, dare not, whatever it is. So these are 12 main modal auxiliaries. और भी हैं, हैड टू है, लेकिन पढ़ना आपको फिलहाल इतना है। तो अब ये हमारा हेल्पिंग वर्ब और Main Verb का चैप्टर यहां पर खत्म होता है। So this is all for today. Offline बच्चे आप नोट डाउन कर सकते हो एंड ऑनलाइन के लिए bye bye, love you all, जय हिंद।